कि भारत के लोगों जग जाओ, गुरुदेव जगाने आए हैं भारत के।
लोगों जग जाओ, गुरुदेव जगाने आए हैं।
परिवर्तन होगा दुनिया में, संदेश सुनाने आए हैं।
परिवर्तन होगा दुनिया में, संदेश सुनाने आए हैं।
तुम जगो राम की तरह उठा लो धर्म ध्वजा निज हाथों में।
तुम जगो राम की तरह उठा लो धर्म ध्वजा निज हाथों में।
ऋषि विश्वामित्र बन भक्तों का संताप मिटाने आए हैं। ऋषि विश्वामित्र बन
भक्तों का संताप मिटाने आए हैं।
भारत के वीरों जग जाओ, गुरुदेव जगाने आए हैं।
भारत के वीरों जग जाओ, गुरुदेव जगाने आए हैं।
तुम जगो वीर अर्जुन की तरह और मोह निशा को भंग करो।
तुम जगो वीर अर्जुन की तरह और मोह निशा को भंग करो।
भगवान कृष्ण बन गीता का संदेश सुनाने आए हैं। भगवान
कृष्ण बन गीता का संदेश सुनाने आए हैं।
भारत के लोगों जग जाओ, गुरुदेव जगाने आए हैं।
भारत के लोगों जग जाओ, गुरुदेव जगाने आए हैं।
उठ गया धरा से धर्म करम अरु मानवता भी चली गई।
उठ गया धरा से धर्म कर्म और मानवता भी चली गई।
भगवान बुद्ध बन मानवता का पाठ पढ़ाने आए हैं।
भगवान बुद्ध बन मानवता का पाठ पढ़ाने आए हैं।
अभी थोड़ी समय के पहले हमारा देश जब आज़ाद होने का वो त्यागियों ने जब अपनी इनकलाबी आवाज़ लगाया तो उसमें महात्मा गांधी थे बेचारे, उन्होंने क्या लगाया नारा? अहिंसा परमो धर्म। अहिंसा परमो धर्म का नारा लगा करके और कहा मैं देश को आज़ाद करूंगा और राम राज्य की स्थापना करूंगा। यह सपना था महात्मा गांधी का।
और उधर पहले और देश के नौजवानों ने क्या किया था, इतिहास में हमारा साक्षी है। सरदार भगत सिंह, खुदीराम बोस, अशफाकुल्ला खां, सुभाष चंद्र बोस, ऐसे वीरों ने 30 साल के अंदर के नौजवानों ने हँसते हँसते फांसी के फंदे पर झूल गए। क्या यही सपना देखा था उन लोगों ने कि हमारा देश जब आजाद हो जाएगा तो सारे देश के लोग शराबी हो जाएँगे, सारे लोग मांस खाने लगेंगे, माँ बहन बेटियों की सरेआम इज्जत लूटी जाए, जाने लगेगी। क्या यही सपना देखा था उन्होंने? अब इधर महात्मा गांधी अपनी आवाज क्या बुलंद करते हैं कि मैं कलयुग में, मैं आजादी के बाद मैं रामराज की स्थापना करूँगा। सन 48 में 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आजाद हुआ। 48 में महात्मा गांधी को गोली से मार करके अलग कर दिए। 26 जनवरी सन 1950 को हिंदुस्तान का संविधान देश के अंदर लागू हुआ। उस पार्लियामेंट के अंदर कंटीनों में वही अंग्रेज बैठ करके शराब पीते थे, मांस खाते थे। बाबा जी ने इसको तो मना किया था, कंटीन में जो शराब मांस पकते हैं इसको बंद कर दो, वो हिंदुस्तान का मंदिर है, वहाँ बैठ करके जो कानून बनता है उससे भारत की जनता का खुशहाली का कानून बनेगा। और वहाँ शराब पी करके मांस खा करके जब तुम बैठोगे तो कोई भी कानून जनता के हित के लिए नहीं बनता। जैसा खाओगे अन्न वैसे उपजेगा मन। और हुआ क्या, संकट झेला शेरों ने, लूटा मजा सियारों ने। आ गए हिंदुस्तान के अंदर वही त्रेता के हिजड़े बैठ गए शासन पर। अब हालत खराब हो गई। अब ये पिए शराब और खाए मांस और ताली बजा करके हिंदुस्तान की जनता को लूटना शुरू कर दिया। तब बताते हैं बाबा Jaigurudev जी महाराज, ये जब देखा तो सन उन्नीस सौ बावन से 10 जुलाई सन उन्नीस सौ बावन से अर्दली बाजार से बनारस से उन्होंने आवाज लगाना शुरू कर दिया। यह है कि कलयुग में, कलयुग जाने का, कलयुग में सतयुग आने का ढिढोरा अहमदाबाद की जग से शुरू किया। लेकिन इन्होंने आत्मा और परमात्मा का सच्चा भेद, इस आत्मा को जगाओ, परमात्मा को प्राप्त करो, नाम का भेद देना शुरू कर दिया और देश के अंदर ये आवाज लगाना शुरू कर दिया। तब देश के कर्णधार लोगों ने समझा कि अगर इस तरह की जनता इनके अंदर जुटने लगी तो हो सकता है हमारा कुर्सी ही न गायब हो जाए। अब इनको शंका दबा लिया। तब ये क्या किए, ऐसा काला कानून देश के अंदर लागू किया जो काला कानून आज तक किसी इतिहास में ही नहीं मिलता किसी युग में। सतयुग त्रेता द्वापर का इतिहास है। 28 28 बार सब बीत चुके हैं। 28 सतयुग बीता 28 त्रेता बीता 28 द्वापर, अट्ठाईसवां कलयुग चल रहा। इसमें ये काला कानून नहीं लगा। द्वापर के अंदर छह बाल बध किया था कंस ने, लेकिन पैदा होने के बाद मारा था। लेकिन आज कलयुग के अंदर परिवार नियोजन जैसा जघन्य अपराध का कानून देश के अंदर लागू हुआ, जिसमें गर्भ के अंदर छह महीने, आठ महीने के बच्चे काट करके नालियों में डाल दिए गए। अरे, इतिहास हमारा कहता है, जब राम रावण युद्ध हुआ था, कोई स्त्री और बच्चा नहीं मारा गया था। जब महाभारत हुआ तो कोई बच्चा और स्त्री महाभारत के युद्ध में नहीं मारा गया। लेकिन आज के युद्ध में पेट ही से बच्चे को काट दे रहे हो, चाहे वो लड़की हो, चाहे लड़का हो। नालियों में डाल दिया। अरे अगर वासुदेव देव की नसबंदी करा लिए होते तो श्री कृष्ण महाराज कैसे आते? सुभाष चंद्र बोस आठवें गर्भ से आए तो शक्ति कैसे आती? देश का कल्याण होता। तब इन्होंने क्या लिखाया? अरे बोर्ड छपवाया। अगला बच्चा अभी नहीं, दो के बाद।
कभी नहीं।
अब ये देखिए।